तो Becky Lynch का आज हो चुका है कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर एंड ऑफिशियली आज Becky Lynch बन चुकी है एक free agent. फायरफुल का रिपोर्ट करना है कि आज के दिन Becky Lynch का कॉन्ट्रैक्ट ऑफिशियली वे में WWE से ख़त्म हो चुका है। अब वो किसी भी तरीके से WWE के कॉन्टैक्ट में नहीं है एंड अब तक Becky Lynch ने कोई भी नई डील साइन नहीं करी है, ना ही उन्होंने अपनी डील को रिन्यू करा है। तो ये फ़िलहाल कुछ अपडेट का कहना है, यानी वो एक free agent है, कोई भी कंपनी उन्हें ऑफ़र कर सकती है एंड अगर Becky Lynch को वो ऑफ़र पसंद आती है तो वो साइन भी कर सकती हैं। लेकिन हमें पता है ऐसी चीज़ होगी नहीं, Becky Lynch WWE के साथ ही रीसाइन करेगी। लेकिन अब देखते हैं कि कब वो साइन करती हैं एंड कितने अमाउंट उनको मिलती है एंड कितना ही लंबा डील होता है। बाकी यही फ़िलहाल Becky Lynch के करंट कॉन्ट्रैक्ट के बारे में अपडेट है। बाकी अब जब अपडेट आएगी कि Becky Lynch ने ऑफिशियली रिन्यू करा है तभी आपको ये चीज़ बताऊँगा Becky Lynch के कॉन्ट्रैक्ट के बारे में। लेकिन Becky Lynch बन चुकी है free agent. लेकिन आज AJ Styles भी बहुत अलग मूड में थे, उन्होंने आज तो अपनी रिटायरमेंट ही करने वाले थे। ऐसी चीज़ें वो Smackdown में कर रहे थे, सभी से मिल रहे हैं, अच्छी बातें वगैरह कर रहे थे, तो सभी को लग रहा था कि आज वो रिटायर कहीं होने तो नहीं वाले। लेकिन उन्होंने सेम मार्क हेनरी वाली जो है तरीके से चीज़ें करी कोर्ट वगैरह में आकर। लेकिन जब cody rhodes का उन्होंने cody rhodes ने उनका हाथ ऊपर करा तो AJ Styles ने अटैक किया, स्टील स्टेप पर भी मारा एंड ब्रूटल अटैक किया। एंड अब ये चीज़ कंफर्म है कि क्लैश एट the castle में इनका टाइटल मैच होगा। तो काफ़ी अच्छे तरीके से बिल्ड किया WWE ने एंड अब थोड़ा बहुत इंटरेस्ट आ रहा है इस वाली स्टोरी में। बाकी देखते हैं AJ Styles जो है क्या टाइटल कैप्चर कर पाते हैं या फिर नहीं। लेकिन ऑब्वियस सी बात है कि अब क्लैश एट the castle के अंदर ही इन दोनों का वर्ल्ड टाइटल का मैच हमें दिखाई देगा, अनडिस्प्यूटेड टाइटल का। बाकी ये सेगमेंट आज काफ़ी इंटरेस्टिंग था जो कि Smackdown के अंदर हमें दिखाई देता है। वेल, बात करते हैं हम लोग अपने Rey Mysterio की। तो Rey Mysterio चाहते हैं कि WWE जिस तरीके से इंटरनेशनल PLEs कर रही है वैसे ही उनके होम टाउन Mexico के अंदर भी हो एंड अपने Mexico से जो Rey Mysterio है वो चाहते हैं कि Mexico से एक WWE का PLE हो अगले कुछ आने वाले सालों में। Rey Mysterio कहते हैं कि उन्हें लगता है कि WWE का एक प्रीमियम लाइव इवेंट होना चाहिए Mexico सिटी के अंदर आने वाले कुछ सालों के अंदर। तो देखते हैं क्या ये जो ड्रीम है अपने Rey Mysterio का क्या ये पूरा होता है या फिर नहीं। हर रेसलर को लगेगा कि उनके कंट्री के अंदर WWE एक अपना PLE host करे एंड उन, उस सुपरस्टार को वो मोमेंट भी मिले। तो यही फिलहाल कुछ Rey Mysterio चाहते हैं। लेकिन let's see क्या WWE कोई जो है आने वाले साल के अंदर कोई अपना PLE host करती है अपने WWE Mexico के अंदर या फिर नहीं। वेल, बात करते हैं Brock Lesnar की। तो Brock Lesnar का नेम आज मेंशन होता है फ्राइडे नाइट Smackdown में। जी हाँ, जब आज Kevin Owens and Paul Heyman का सेगमेंट होता है तो अपने केविन ओवेंस कहते हैं पॉल हेमन को कि तुम पहले Brock Lesnar के साइड थे, फिर तुम आए Roman reigns के पास एंड अब Roman reigns भी टाइटल हार चुका है। तो कुछ इस तरीके से Brock Lesnar का नेम ओपनली मेंशन होता है आज Smackdown में।
एंड अभी ये चीज़ WWE कर ही रही है, Brock Lesnar के नेम को मेंशन कर रही है पॉल हेमन के वाले स्पीच में हॉल ऑफ फेम में। उसके बाद ये सारी चीज़ें स्टार्ट हुई, अपडेट का भी यही कहना था। तो आज फ़िलहाल एक और हमें Smackdown में Brock Lesnar का name mention होता हुआ दिखाई दिया है। बाकी अब देखते हैं क्या पॉल हेमन अपने सॉरी जो Brock Lesnar है वो कब आते हैं, लेकिन ये फ़िलहाल कुछ चीज़ें थी। एंड इसके बाद Brock Lesnar का नेम आज हमें मेंशन होता हुआ दिखाई दिया है फ्राइडे नाइट Smackdown के एपिसोड के अंदर। वेल बात करते हैं हम लोग Bayley के बारे में। नेक्स्ट अपडेट है Bayley के बारे में, क्या Bayley Injured हो चुकी है आज Smackdown के एपिसोड में? देखो वेल क्या होता है जब Bayley जो है आती है तो सबसे पहले प्रोमो के दौरान ही उनके ऊपर Chelsea Green and Piper Niven attack करती है। वैसे पाइपर नेवल के अगेंस्ट उनका क्लैश एट the castle के लिए वुमेन्स चैंपियनशिप का मैच ऑफिशियल हो चुका है, लेकिन जब उनके ऊपर अटैक होता है तो बैक स्टेज पर वो जो है यहाँ पर हमें मेडिकल रूम के अंदर दिखाई देती है। एंड यहाँ पर अगर क्या इंजर्ड हो चुकी तो नहीं, जो Bayley है वो कोई इंजर्ड वगैरह नहीं है। इसके बाद वो मैच के अंदर कम्पीट भी करती है, मैच में हार तो जाती है लेकिन मैच के अंदर वो इंजर्ड नहीं हुई है। उनके आर्म को दिखाया जा रहा था कि इंजर्ड है, अटैक किया है, नहीं इंजर्ड वगैरह वो नहीं है। एज सच ये फ़िलहाल स्टोरी का ही पार्ट है कि यही फ़िलहाल WWE Smackdown की स्टोरी में ही ये फ़िलहाल चीज़ें हैं, वो कोई रियल वगैरह में इंजर्ड नहीं हुई है। तो ये फ़िलहाल कुछ Bayley के बारे में चीज़ें एंड Bayley ट्रेंड भी कर रही थी Twitter के ऊपर। तो ये फ़िलहाल कुछ जो है बात है कि Bayley जो इंजर्ड वगैरह नहीं हुई है, ये फ़िलहाल कुछ जो है आज के Smackdown के अंदर हमें चीज़ें दिखा देती हैं। वेल बात करते हैं आखिर में Roman reigns की, तो Roman reigns को भी फैंस देखना चाहते हैं। एंड आज के Smackdown में जब Roman reigns का name mention हुआ, we want Roman जो है ट्रेंड होने लगा WWE के, WWE के Smackdown के बाद। एंड we want Roman जो है ट्रेंड होने लगा सेम अपने we want Cody की तरह ही Twitter पर। एंड जो है Roman reigns के रिगार्डिंग ट्वीट्स होने लगे हैं। अभी एक दो हज़ार ही है, लेकिन डेफिनेटली आने वाले टाइम में बहुत बढ़ेंगे। लेकिन फैंस भी अब Roman reigns के पीछे पागल हो रहे हैं, जिस तरीके से अपने we want cody rhodes के लिए सपोर्ट हो रहा था तो सेम Roman reigns के लिए फैंस सपोर्ट दिखा रहे हैं। बाकी अब देखते हैं क्या इस हैशटैग के बाद Roman reigns का रिटर्न होता है। वेल चांसेस तो कम है, लेकिन देखते हैं क्या चीज़ें होती है। लेकिन ब्लड लाइन की स्टोरी तब तक और भी अच्छे तरीके से कंटिन्यू रहेगी। बाकी आपका क्या कहना है इस वाले थिंग के बारे में, आपके हिसाब से Roman reigns का रिटर्न कब होना चाहिए कमेंट में बताना। एंड फैंस को भी Roman reigns का एब्सेंस का महसूस हो रहा है WWE के प्रोग्रामिंग में। बाकी let's see कब Roman reigns अपना रिटर्न करते हैं। आपके हिसाब से कौन सी वो एक्सपेक्टेड डेट एंड टाइम होनी चाहिए जब Roman reigns अपना रिटर्न करें, कमेंट में बताना। फिलहाल आज के वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।